इंसल्स या डिस्रिगार्ड्स हो तो उस वक्त ज़रा स्थीर रहना तो आप आगे बढ़ पाएंगे यू आर नॉट चेक्ट बाई यूर पर्फॉर्फॉर्मंसेज यू आर चेक्ट बाई हाव यू हैंडल्ड फेलियर्स फॉर्चून फाइंडर्ड के बारे में तो आपने सबने सुना है ना फॉर्चून फाइंडर्ड कमपनीज उसमें से कहीं CEO's को मैं मिला हूँ नैशनल इंटरनाशनल सेमिनार्स में हम मंच पे साथ में रहे हैं अभी दो साल पहले शीव खेरा और हम लोग साथ में थे बहुत अच्छी बात्चीत वारतालाब हम मंच पे बैटे तब हुआ था बड़े-बड़े CEO's को मैंने पूछा हैं Multinational Companies के CEO's को कि ते परसन तो हूम यूर पें more than 10 करोर रूपीज पर एनम in salary what do you ask them in their interviews तो एक बड़े Multinational Company के CEO ने मुझे पूछा था कि स्वामी इस इस था फॉस्ट ताइम आम आस्ट इस अभी हमने यह नहीं सूचा था मैंने बोला कि क्योंकि कहीं executives हैं उनकी annual तंखा हैं 50 करोड, 100 करोड मैं जागरा तबस्ता में बोल रहा हूँ है यह बहुत बड़ी software बनाने वाली company है Infosys नहीं Indian company है, American company है Ellison उनका CEO है Ellison Oracle Oracle company है, आप net पे जाके Oracle खोलना Ellison नाम डालना और उनकी तंखा आप देखना पिछले पांच साल की उनकी एवरेज तंखा है 400 मिलियन डॉलर्स पर येर Silence 400 मिलियन डॉलर, एक मिलियन डॉलर मतलब 65 करोड गिन लो, चलो, राउंड फिगर 70 करोड गिन लो 1 million dollar is 10 lakh dollars, is 7 करोड रूपीज So 400 million is 2800 करोड रूपीज पर एनम Salary, आप देखले ना, मैं नाम देता हूँ Ellison, E-double-L-I-S-O-N He is the CEO of Oracle आप नाम देखले ना अभी परसो ही आपने सुना होगा सुन्दर पिचाई का, Google के CEO पर दे की salary साड़े तीन करोड परसो ही news थे हाँ, दो दिन पहले news थे In the print media it is today electronic media में दो दिन पहले आगाए थे breaking news में Last year financial year की पूरी salary उनकी 1,285 करोड थी To be exact 1,285.5 करोड मतलब रोज की तनखा साड़े तीन करोड की सुन्दर पिचाई, Google के CEO अब देख ले ना मैंने इनको पूछा इनकी MNC की turnover थी डाइलाग करोड की हम Delhi में एक function में साथ में थे मंच पे बैठे थे मैंने उनको पूछा कि those executives whom you pay more than 10 करोड और 25 करोड उनको इंटर्व में आप पूछते क्या हो क्योंकि उनके पास degrees तो extraordinary ही है he's a double MBA from LSE or Harvard academics तो पूछना नहीं है इतनी बड़ी तनखा देते हो तो वो 10-15 साल का अनुभव तो है उसको 10-15 साल में उसने 50,000 करोड, 1,000,000 करोड manage की है हर साल turnover की हाँ ऐसी कंपणीज में ही बड़ी-बड़ी positions में रहे हैं तो उनको networking में पूछना नहीं है, administration में पूछना नहीं है HR में पूछना नहीं है management में पूछना नहीं है growth के बारे में आपकी क्या सोच है वो पूछना नहीं है आप पूछते क्या हो उनको इंटर्यू में उन्होंने मुझे बहुत अच्छी बात बताई कि स्वामी जी इन कक्षा के लोगों को जिनको हम ये प्रकार की तंखा देते हैं उनको इंटर्यू में एक ही प्रश्न पूछते हैं I was like very surprised मैंने बोले एकी प्रश्न पूछते हैं और उनका उत्तर वे 20-25 मिन तक देते हैं तभी उत्तर पूरा बनता है that was more surprising I said what do you ask he said हम एकी प्रश्न पूछते और ये पूछते हैं describe a big failure in your life and how did you handle it प्रश्ने क्या पुत्ते हैं इन कक्षा के लोगों को describe a big failure in your life आपके performance के बारे में कुछ पूछना नहीं है कि मैं पहली कंपनी में था वहाँ 200% सेल बढ़ा दिया दूसरी कंपनी में था वहाँ 500% ग्रोड कर दिया वो हमें नहीं सुनना है वो थाया आप लोग सब जो यहां बैठे हो जो इंटर्वी वाले देने आये हो जिनको भी यह तंखा देने वाले सब के पास ऐसी ऐसी performance stories है यह common है यह हमको नहीं पूछना है पूछना क्या है describe a big failure of your life and how did you handle it simple performance say